जय हिंद दोस्तों, एसएससी एमटीएस एग्जाम अभी जल्द ही होने वाली है, इसलिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ करंट अफेयर का इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है वैश्विक सूचकांक 2021। ये टॉपिक आने वाले एसएससी एमटीएस और जीडी एग्जाम दोनों के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसे आप ज़रूर पढ़कर जाइएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पहला सवाल है, global phi global cyber security index में भारत की रैंक क्या है? तो ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में भारत की जो रैंक है ये दसवीं रैंक है। ऑप्शन डी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम स्थान पे जो है ये अमेरिका देश है और इस इंडेक्स इंडेक्स का जारी करता है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन यानी कि आईटीसी। इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट जो सवाल है, वैश्विक शांति सूचकांक में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? तो ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैश्विक शांति सूचकांक में प्रथम स्थान पे जो देश है वो है आइसलैंड। ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। भारत की रैंक क्या है? One fifth one thirty fifth rank Bharat की है और इसका जारीकर्ता कौन है? ऑस्ट्रेलियाई think tank institute for economics and peace, इसके द्वारा ये जारी किया जाता है। इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट जो सवाल है, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत की जो रैंक है वो है फोर्टीन्थ रैंक है। ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम स्थान पे इंडोनेशिया देश है, इसे भी आप याद रखिएगा। और इसका जारीकर्ता कौन है? यूके में स्थित चैरिटीज एंड फाउंडेशन यानी कि सीएएफ द्वारा वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स जारी किया जाता है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो सवाल है, ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2021 के अनुसार कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो इस रिपोर्ट के अनुसार प्रथम स्थान पे जो देश है वो है स्विट्जरलैंड। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत की जो रैंक है वो कौन सी है? सिक्सटी सेवन्थ रैंक भारत की है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है और ये कोर्सरा द्वारा जारी किया जाता है। इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट जो सवाल है वो है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो इसमें हमारे भारत की जो रैंक है वो है वन थर्टी नाइन्थ रैंक है। ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम स्थान पे फिनलैंड है, इसे भी आप याद रखिएगा। और इसका जारीकर्ता कौन है? सतत विकास समाधान नेटवर्क यानी कि sustainable development solution network for United Nation द्वारा ये जारी किया जाता है।
विश्व प्रेस स्वतंत्रता इंडेक्स में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? तो इस इंडेक्स में प्रथम स्थान पे जो देश है वो है नॉर्वे देश और भारत की जो रैंक है वो है वन फोर्टी सेकेंड रैंक पर भारत है और इसका जो जारी करता है वो कौन है? रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स, यानी कि रिपोर्ट विदाउट बॉर्डर संगठन द्वारा ये जारी किया जाता है। आर्थिक स्वतंत्रता इंडेक्स 2021 में भारत की स्थान क्या है? तो इसमें भारत की जो स्थान है वो है वन ट्वेंटी फर्स्ट रैंक है। ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा और प्रथम स्थान पे सिंगापुर है, इसे भी आप याद रखिएगा। और इसका जो जारी करता है वो हेरिटेज फाउंडेशन है, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो सवाल है, food index, food waste index 2021 में प्रथम स्थान पर स्थान पर कौन सा देश है? तो फूड वेस्ट इंडेक्स में प्रथम स्थान पे है चाइना देश। ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। द्वितीय स्थान पर है हमारा भारत, इसे भी आप याद रखिएगा। इसका जो जारी करता है वो है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा जारी किया जाता है ये। नेक्स्ट जो सवाल है, कोविड नाइन्टीन रेस्पॉन्स इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान क्या है? तो इसमें भारत का जो स्थान है वो एटी सिक्स्थ स्थान है। ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम स्थान पे है न्यूजीलैंड देश, इसे भी आपको याद रखना है। और इसका जो जारी करता है वो कौन है? ऑस्ट्रेलिया के लोवी इंस्टीट्यूट ने इस रिपोर्ट को जारी किया है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो सवाल है, ग्लोबल फायर पावर सैन्य शक्ति यानी कि सैन्य शक्ति इंडेक्स 2021 में पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो ग्लोबल फायर पावर यानी कि सैन्य शक्ति के मामले में प्रथम स्थान पे जो देश है वो है अमेरिका, द्वितीय स्थान पे है रशिया, तृतीय स्थान पे है चाइना और चौथे नंबर पे है भारत। इस इन सभी पॉइंट्स को आपको याद रखना है। और इसकी जो संस्था है वो उस संस्था का नाम क्या है? ग्लोबल फायर पावर, इसके द्वारा ये इंडेक्स जारी किया जाता है। अगला सवाल है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 के अनुसार भारत की स्थान क्या है? भारत किस स्थान पर है? एटी फिफ्थ स्थान पर है। ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एटी फिफ्थ प्रथम स्थान पे है जापान देश और इसका जो जारी करता है वो कौन है? International survey company Henley and partners द्वारा जारी किया जाता है। इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट जो सवाल है, ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2021 के अनुसार कौन सा देश पहले स्थान पर है? तो पहला, पहले स्थान पे जो देश है वो कौन सा है? वियतनाम। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सेकंड नंबर पे है भारत, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। और इसका जो जारी करता है वो चाइनेसिस द्वारा ये जारी किया जाता है। अगला सवाल है, ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021 के अनुसार भारत का स्थान क्या है? तो भारत का जो स्थान है ये ट्वेंटी, ट्वेंटीथ रैंक पर है भारत, और प्रथम स्थान पे जो है ये अमेरिका देश है, इसे भी आप याद रखिएगा। और इसका जो जारी करता है वो स्टार्टअप ब्लिंग द्वारा ये इंडेक्स जारी होता है। नेक्स्ट जो सवाल है वो है एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020 से 21 के अनुसार कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रथम स्थान पे जो राज्य है वो है मध्य प्रदेश, द्वितीय स्थान पे है उड़ीसा और तृतीय स्थान पे है हिमाचल प्रदेश। इन तीनों पॉइंट्स को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट सवाल है, प्राइम ग्लोबल सिटी इंडेक्स 2021 के अनुसार प्रथम स्थान पर कौन सा देश, देश कौन से देश का शहर है? तो ये है शेनजेन, चीन का शहर है। ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और हमारे भारत के दिल्ली की जो रैंक है वो है ट्वेंटी सेकेंड, इसको भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो सवाल है, एशियाई प्रांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचना सूचना 2021 के अनुसार कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो इसमें प्रथम स्थान पे जो देश है वो सिंगापुर है। ऑप्शन डी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। भारत की जो रैंक है वो टेंथ रैंक पर है भारत, और इसका जो जारी करता है वो कौन है? इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा ये जारी किया जाता है। अगला सवाल है, इंटरनेशनल इकोनॉमी रे, रेजिलियंस 2021 के अनुसार दूसरे स्थान पर कौन सा देश है? तो इंटरनेशनल इकोनॉमी रेजिलियंस 2021 के अनुसार दूसरे स्थान पे जो देश है वो है भारत। ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और प्रथम स्थान पे है जर्मनी, प्रथम स्थान पे है जर्मनी, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। और इसका जो जारी करता है वो है PhD chambers of commerce and industry द्वारा ये जारी किया जाता है। नेक्स्ट जो सवाल है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी कि क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2021 के अनुसार डैश स्थान पर भारत है। तो भारत इसमें कौन से स्थान पर है? दसवें स्थान पर है। ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इस, इस इंडेक्स में प्रथम स्थान पर को, कौन सा भी देश नहीं है। स्वीडन जो है ये फोर्थ रैंक पे है, इसे आपको याद रखना है। इसका जो जारी करता है ये है German Watch New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा ये जारी किया जाता है। नेक्स्ट जो सवाल है, वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 के अनुसार प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? तो पहले स्थान पे है मोजाम्बिक देश, ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। भारत जो है ये सातवें स्थान पर है, इसको, इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। और इसका जो जारी करता है वो कौन सा है? German Watch New Climate Institute and Climate Action Network.